Hello friends, welcome to Flying Civic. आज बात करेंगे क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी के ipo के बारे में एंड बात करेंगे इसमें शॉर्ट टर्म गेन के लिए सब्सक्राइब करना चाहिए या नहीं, plus long term investment purpose से इस ipo को सब्सक्राइब करना चाहिए या नहीं। सबसे पहले ipo डिटेल की बात करें तो जो प्राइस बैंड है आठ सौ अस्सी रुपये से नौ सौ रुपये का है and minimum order quantity is sixteen. Issue जो है सात जुलाई को ओपन हुआ था, आज दूसरा दिन था इशू को ओपन हुए हुए एंड इशू क्लोज हो रहा है नाइन्थ जुलाई मीन्स कल। इशू की जो साइज़ है वो fifteen hundred and forty seven crore की है। ये थी नॉर्मल डिटेल। अभी इसके अगर बिजनेस की बात करें तो ये Speciality Chemical Sector में काम करने वाली एक लीडिंग कंपनी है एंड इसका ग्लोबली बिजनेस है जो यूएसए, चाइना, यूके, यूरोप सब जगह इसका काम चलता है। एंड ये दो हज़ार तीन में कंपनी इनकॉर्पोरेटेड होती है एंड थ्री टाइप्स के स्पेशलिटी केमिकल बनाती है जो कि है performance chemical, pharmaceutical intermediates and FMCG chemical. अगर इसके प्रमोटर होल्डिंग की अगर बात करें तो इशू से पहले 94.66% जो है स्टेक प्रमोटर्स के पास था एंड ipo इसके पब्लिक होने के बाद कंपनी के जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो 78.51% की रहेगी। अगर कंपनी के Financials की बात करें तो अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आप इसका कंपनी का देखोगे तो मार्च 19 के अंदर जहां कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जिसे कि हम नेट प्रॉफिट बोलते हैं वो 976 करोड़ का था, वो इंक्रीज होके इन 2020 1396 करोड़ का हुआ, जिसके अंदर 43% का अपसाइड देखने को मिला है in profit after tax. And 2021 की बात करें तो 1396 करोड़ से बढ़ के 1983 करोड़ हुआ है, जिसमें भी 42% का जंप देखने को मिला है। तो कंपनी के Financials काफ़ी अच्छे दिखते हैं। अगर ipo सब्सक्रिप्शन की बात करें आठ जुलाई तक की, तो जो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स हैं उन्होंने 2.12 टाइम्स सब्सक्राइब किया था इसे। एंड नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की अगर बात करें तो उन्होंने 4.51 टाइम्स इसे सब्सक्राइब किया है। एंड रिटेल जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने 5.43 टाइम्स अभी इसे सब्सक्राइब किया है आठ जुलाई तक। कल का डेटा आना अभी बाकी है तो उसके बाद क्लियर पिक्चर और समझ में आएगी, बट अभी तक का डेटा काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है एंड ये कंपनी शॉर्ट टर्म गेन के लिए प्लस लॉन्ग टर्म गेन के लिए भी इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। अगर टोटल सब्सक्रिप्शन का रेट देखा जाए तो 4.28 टाइम्स इसका सब्सक्रिप्शन हुआ है। तो इसके कुछ पॉइंट्स है कि हमें क्यों इसमें Invest करना चाहिए। उसका फर्स्ट रीज़न है the company plans to expand its overall capacity. Company जो अपनी ओवरऑल कैपेसिटी है उसको इंक्रीज़ कर रहा है, न्यू प्रोडक्ट लॉन्च कर रहा है, प्लस प्लांट भी नए जो है लगा रहा है। उसके अलावा जो Speciality Chemical Sector जो है, sector itself grow more in next five to ten years in India, तो वो भी एक थीम है जो इस पर्टिकुलर सेक्टर को आगे बढ़ाने में काम आएगी। तो इन्वेस्टमेंट पर्पज से एंड शॉर्ट टर्म गेन के लिए भी इसमें सब्सक्रिप्शन किया जा सकता है।